कल भी भाई थे, आज भी भाई हैं और राजनीति में कब को कौन किसके साथ होता है आप नहीं कह सकते हैं। आप ये महसूस करो, दस दिन पहले वो इसी अलायंस का हिस्सा थे, तब वो बहुत अच्छे थे कि सारी बातों को जयंत चौधरी साहब भी अच्छी तरह से बता सकते हैं। अगर सोचे कुछ दिनों बाद फिर वो पाला बदल लें, फिर आप क्या कहेंगे? तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने जो फैसला लिया बहुत ज़िम्मेदारी से, बहुत सोच समझ के, अपनी पार्टी के हितों को ध्यान में रख के, अपने पार्टी का जो बेस वोट है उनके भावनाओं को ध्यान में रखते हुए और जिस तरह के हालात है उस तरह फैसला लिया। उनका पहले भी उनका सहयोग मुझे मिलता रहा और मुझे उम्मीद है कि ये जो भाईचारा है राजनीति से अलग भी ये भाईचारा जो है उसका सहयोग मुझे मिलता है।
नमस्कार, मैं हूं अनिल भारद्वाज। लोकसभा 2024 का चुनाव जैसे जैसे पास आता जा रहा है, राजनीतिक गतिविधियां भी बढ़ती जा रही हैं। आज हमारे साथ आज़ाद समाज पार्टी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद हैं। हम इनसे बात करते हैं आज के परिप्रेक्ष्य को लेकर। चंद्रशेखर जी, आजकल पिछले कुछ दिनों में बहुत कुछ उथल पुथल हुई है, तो उस बारे में आपका पहला रिएक्शन क्या है?
देखिए, वो राजनीति क्या इसमें उथल पुथल ना हो। और भारत की राजनीति तो ऐतिहासिक रूप से प्रमाणित है कि जिन लोगों को इस देश में अवसर नहीं थे उनको जब पहली बार अवसर मिले रिजर्वेशन के रूप में कि भाई आप भी आगे बढ़ो, तो ये एक नया नई तरह का जो है सिनेरियो बना। और आज जो उथल पुथल हो रही, मैं ये मानता हूँ कि लोग अपने हितों को ध्यान में रख के राजनीति कर रहे हैं, अपने वर्गों को हितों में ध्यान में रख के राजनीति कर रहे हैं और लोगों की जनभावना भी जुड़ी हुई, नेता भी अक्सर मजबूर होता है जनभावनाओं के आगे। तो ये उथल पुथल तब तक जारी रहेंगे जब तक इलेक्शन नहीं आता। और इलेक्शन के बीच में भी आप देखें बहुत सारे नेता पाला बदल देते हैं, ये होता है। और पार्टियों को दिक्कत ये है कि जहां विचारधारा पर आधारित वोट नहीं होता उनको दिक्कत होती है।
आपके खास दोस्त कहे जाने वाले जयंत चौधरी, उन्होंने भी पाला बदल लिया।
मेरे दोस्त नहीं भाई हैं, कल भी भाई थे आज भी भाई हैं। और राजनीति में कब को कौन किसके साथ होता है आप नहीं कह सकते हैं। आप ये महसूस करो, दस दिन पहले वो इसी अलायंस का हिस्सा थे, तब वो बहुत अच्छे थे, आज वो बहुत बुरे हो गए। आप ये महसूस करो, नीतीश जी जो इस अलायंस को वो कर रहे थे, बनाने का प्रयास कर, जिन्होंने सबसे पहले प्रयास किया, जब उन्होंने पाला बदला तो उनको बहुत कुछ सुनना पड़ा। लेकिन वही नीतीश कुमार एक समय जो है जेपी जी की भूमिका में भी आ रहे थे इस बात को आगे बढ़ाते हुए। तो मैं कहूँगा जयंत जी ने जो फैसला लिया ये उन्होंने बहुत सोच समझ के लिया होगा। सबसे पहले तो मैं आपके दर्शकों को और सभी देशवासियों को चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न दिया सरकार ने, उसके लिए बहुत बधाई देता हूँ देशवासियों को और उन, उनके परिवार के लिए मंगल कामनाएं करता हूँ।
मैं आपसे ये कह रहा था कि जैसे जयंत चौधरी ने पहले Akhilesh Yadav के साथ बातचीत हुई, उनकी बात हुआ कि उनको सात सीटें दी जा रही हैं, उसमें सात सीटों में एक सीट माना जा रहा था कि नगीना की भी सीट है, मतलब आपको साथ लेके चल रहे थे। आज अचानक ऐसा क्या हुआ कि चंद्रशेखर आज़ाद को भूलकर वो अचानक एकदम से सीधे अपना भाजपा का दामन थाम लिया?
देखिए, कुछ कोई परिस्थितियाँ रही होंगी और मैं फिर कहूँगा कि सारी बातों को जयंत चौधरी साहब भी अच्छी तरह से बता सकते हैं। रही दूसरी बात कि अगर सोचे कुछ दिनों बाद फिर वो पाला बदल लें, फिर आप क्या कहेंगे? तो मैं समझता हूँ कि उन्होंने जो फैसला लिया बहुत ज़िम्मेदारी से, बहुत सोच समझ के, अपनी पार्टी के हितों को ध्यान में रख के, अपने पार्टी का जो बेस वोट है उनके भावनाओं को ध्यान में रखते हुए और जिस तरह के हालात है उस तरह फैसला लिया। उनका पहले भी उनका सहयोग मुझे मिलता रहा और मुझे उम्मीद है कि ये जो भाईचारा है, राजनीति से अलग भी ये भाईचारा जो है उसका सहयोग मुझे मिलता रहेगा।
अभी आपने एक बहुत बड़ी बात कह दी कि अगर कुछ दिन बाद वो फिर पाला बदल लें, क्योंकि आपके बहुत खास दोस्त भी हैं, आपके भाई भी हैं, तो क्या ऐसी कुछ संभावनाएं भी नज़र आ रही हैं?
जी देखिए, अभी तो उन्होंने पाला बदला भी नहीं है। सवाल ये है, आप ये बताएं क्या अभी कोई फैसला हो गया है? तो मैं मानता हूं कि अगर वो कुछ दिन बाद किसी दूसरे पाले में चले जाएं तो राजनीति में आज के समय अगर आप नोटिस करो और हिस्ट्री उठा के देखो तो बहुत सारे एक दो दलों को छोड़ के आपको ऐसा लगेगा कि कोई दल ऐसा नहीं जिसने जो कांग्रेस के साथ ना रहा हो या जो भारतीय जनता पार्टी के साथ ना रहा हो।
अभी हमारी मतलब और भी कई नेताओं से बात हुई तो सबका मतलब कहना ये था कि अब बसपा अपना आधार खो खोती जा रही है और बसपा का आधार खोने के बाद में भी एक बात ये भी सामने आ रही है कि चंद्रशेखर आज़ाद का एक आधार जो है वो अपना हर ज़िले में अपना आधार बन रहा है। तो मतलब आप इसको किस नज़रिए से देख रहे हैं कि मतलब बसपा चुनाव में कहाँ रहेगी, क्या स्थिति रहेगी, किसके साथ रहेगी और उसके आधार को के बाद में आपके आधार आधार का क्या?
देखिए, मैं फिर आपसे कहूँगा, मैं भविष्यवाणियाँ नहीं करता हूँ, लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि जनता जो है ना वो ये देखती है, जनता ये देखती है कि कौन उनके लिए लड़ रहा है, कौन उनकी बात कर रहा है, कौन उनके मुद्दों पे खड़ा है, कौन उनके लिए सुख दुख में उनका साथी बन रहा है, कौन उनके लिए संघर्ष कर रहा है।
चंद्रशेखर भाई इधर इधर ही देखिए माइक की तरफ।
जनता इन सब चीज़ों को देखती है और आधार एक दिन में बनता नहीं है और एक दिन में घटता नहीं। जैसे मेरी तुलना अक्सर लोग बहन जी से करते हैं कि मैं चंद्रशेखर आजाद तो भी कमज़ोर हैं, बहन जी का बहुत बहन जी को बहन जी बनने में बहुत समय लगा, वो चार चार बार के चीफ मिनिस्टर हैं और एक लंबा समय लगा उनका कैडर को तैयार होने में। और जिस तरह से वो जैसे सूरज ढलता है, एकदम नहीं ढल जाता कि तीन बजे अंधेरा हो जाए, चार बजते हैं, पाँच बजते हैं, छः बजते हैं, साढ़े छः बजते हैं, कभी सात बजे भी ढलता है, कभी पाँच बजे भी ढलता है। सवाल ये है कि वो अपने जनाधार को बचाने के लिए क्या कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, ये भी आपको जानना चाहिए। राजस्थान में मैं पैदा नहीं हुआ, लेकिन हम राजस्थान में जाकर चुनाव लड़े, हमने वहाँ मेहनत की थी, लोगों ने हमें वोट दिया। चौहत्तर हज़ार वोट केतली के सिंबल पर मिलना छोटी बात नहीं है। और कई सीटों पे हम दूसरे नंबर पे, कई सीटों हम तीसरे नंबर पर हैं। ये इस बात का प्रमाण है कि हमने मेहनत करके अपनी जगह बनाई है। उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव में मुझसे ही हमारे लोगों ने कहा कि इस बार हम बहन जी को मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं, मैंने उनसे कोई जिद नहीं की। और 2022 के विधानसभा के चुनाव के बाद जब उपचुनाव हुआ खतौली का, तो मैंने लोगों से कहा कि अब मेरा साथ दे दो, और मैंने इसी अलायंस के प्रत्याशी के लिए वोट मांगी तो वो प्रत्याशी साढ़े बाईस हजार वोट से जीता। उस दिन के बाद और अब तक चेयरमैनी में भी हमारे कई चेयरमैन जीते, कई नगर पालिका के, कई में उसके क्या नाम, नगर परिषद के पार्षद भी हमारे जीते। तो आज़ाद समाज पार्टी ने जो मेहनत की है, दिन रात जो भीम आर्मी कार्यकर्ता घर घर जाकर लोगों को जगाने काम कर रहा है, हर अन्याय के खिलाफ आज़ाद समाज पार्टी जो आवाज़ उठा रही है, किसानों की हो, महिला पहलवानों की हो, नौजवानों की हो, किसी भी समाज के साथ जो अन्याय हुआ है, उनहत्तर शिक्षक भर्ती की हो, सब मुद्दों पे आज़ाद समाज पार्टी मुखर होकर लड़ती है और जनता में उनका विश्वास बढ़ रहा है। किसी मजलूम पे, कमजोर पे, महिला पे कहीं शोषण होता है तो आज का समय ऐसा है कि पुलिस से पहले भीम आर्मी को लोग कॉल करके संपर्क करते हैं कि वो हमारी मदद कर दे। हमने एक प्यार और विश्वास कमाया है। और मैं आपको याद दिलाऊं, अभी मैं तीन दिन पहले लौटा था, तीन दिन पहले गया था औरैया में। औरैया में इसलिए गया कि एक दलित समाज के एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई थी। उस परिवार ने एक वीडियो जारी की, उनके बारह साल के बेटे ने और उस, उनकी माँ ने उस बच्चे की कि भाई हमारे आके मदद करें। तो ये जो प्यार जो हमने कमाया, ये विश्वास जो कमाया, वो संघर्षों से कमाया। इसलिए आज़ाद समाज पार्टी के प्रति लोगों का विश्वास बढ़ रहा है कि जब भी चाहे केंद्र सरकार कोई धोखा करे या कोर्ट द्वारा कोई धोखा हो या कोई भी अन्याय हो, पुलिस अपना काम ना करे, तो चंद्रशेखर आजाद, आजाद समाज पार्टी, भीम आर्मी और उनके एक कार्यकर्ता, एक नेता डटा रहता है।
तो इस जनाधार को देखते हुए आज़ाद समाज पार्टी अब 2024 के चुनाव में कितनी सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है?
देखिए, हमारी लास्ट जो मीटिंग हुई उसमें फैसला हुआ कि हम जिन सीटों को लड़ेंगे उनकी तैयारियां मजबूती शुरू कर देते हैं। हम सब सीटों को नहीं लड़ रहे हैं, सब सीटों पर हमें फैसले लेने हैं कि हमें किसकी मदद करनी है और किसको सबक सिखाना है। ये फैसले हम लोग सब सीटों के लिए पार्टी ने तय किया। तो जैसे राजस्थान में कई सीटें जिनको हम लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, हरियाणा में भी दो, दो तीन सीटें जिनको हम लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश में भी कई सीटें जिनके लिए हम तैयारी कर रहे हैं। ऐसी ही तैयारी हम लोग दिल्ली के लिए भी कर रहे हैं और ऐसी तैयारी हम उत्तराखंड के लिए भी कर रहे हैं, मध्य प्रदेश के लिए भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं, झारखंड के लिए भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं और बिहार के लिए भी। हमारी तैयारी सब जगह चल रही है। और लेकिन जैसे चुनाव अनाउंस होगा और कई फेस में चुनाव होना, क्योंकि पार्टी के जो प्रमुख चेहरे हैं अगर वो चुनाव लड़ेंगे तो फिर किस तरह की स्थिति रहेगी, इन सब चीज़ों पर चर्चा चल रही है। और मेरा विश्वास है बहुत जल्द हम लोग फैसला ले लेंगे किन किन सीटों को हम लड़ रहे हैं, क्योंकि हमें आज़ाद समाज पार्टी को बड़ी पार्टी बना, ताकतवर पार्टी बना, इसके जरिए दलित, पिछड़े, आदिवासी, मुसलमान, जैन, सिख, बौद्ध, ईसाई और जो न्याय पसंद लोग हैं, जो महिलाएं हैं, उनके हितों की रक्षा के लिए लड़ाई लड़नी है। तो हम आज़ाद समाज पार्टी को लेकर चिंतित हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि आज़ाद समाज पार्टी धीरे धीरे बड़ी पार्टी बने।
चंद्रशेखर आज़ाद की अगर बात की जाए तो चंद्रशेखर आज़ाद ने जैसे डिक्लेयर कर दिया कि भाई मैं नगीना से चुनाव लड़ूंगा। आज की स्थिति में जैसे अब जयंत चौधरी भाजपा में चले गए हैं तो कहीं कुछ ऐसी संभावना भी बन सकती है कि भाजपा का सपोर्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली चंद्रशेखर आज़ाद को मिल जाए या चंद्रशेखर आज़ाद उनके साथ मिलकर चुनाव लड़ लें।
यूपी में और हमारे यहाँ पे एक कहावत है, जिस राह नहीं चलने उसके कोस क्या गिनने। और मैंने मान्यवर काशी राम साहब सीखा, जिनसे संघर्ष होता है उनसे समझौता नहीं होता, जिनसे समझौता होता है उनसे संघर्ष नहीं होता। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी से किसी भी तरह का सहयोग या उनका कोई सहयोग करने का कोई मतलब नहीं बनता। मैं तो जब से मैंने इस आंदोलन की शुरुआत की, मैंने भाजपा भारतीय जनता पार्टी से तमाम तरह के अन्याय सहे और आप इस बात के गवाह रहेंगे जो बात मैं आपसे आज कह रहा हूँ, कितनी लाठियाँ मेरी पीठ पे पड़ी है, कितनी बार मुझे जेल भेजा गया, मेरा इलाज बंद कर दिया गया, मेरी तारीखें बंद कर दी गई, रासुका मेरे ऊपर लगाई निर्दोष होते हुए, तमाम तरह के मुकदमे मेरे ऊपर लगाए, मेरा पासपोर्ट नहीं बनने दिया, मेरी जो है सुरक्षा की व्यवस्था जो है मैंने इतनी अपील करने के बाद, और अभी भी मैं आज आपको चिंता के तौर पर कह रहा हूँ, कभी भी, क्योंकि जिसको सीबीआई ईडी इनकम टैक्स द्वारा नहीं रोका जाता उसकी हत्या करवाई जाती है, जिसको मुकदमे जेल से नहीं डराया जाता उसको मारा जाता है। जो गोली मेरे ऊपर चली थी अभी भी उनके सभी लोग गिरफ्तार नहीं हुए। कभी भी मेरे ऊपर हमला हो गया, मेरी जान को खतरा है। ये आशंका मेरे बार बार मेरे लोग और हमारी जो इंटेलिजेंस है वो देती रहती है कि आप सावधान रहा करो। तब भी सरकार ने मेरे लिए कोई व्यवस्था नहीं की। इस बात, ये इस बात का प्रमाण है कि सरकार चाहती है कि चंद्रशेखर आज़ाद ज़्यादा दिन जिंदा ना रहे, क्योंकि हम किसी भी तरह से उनकी कोई मदद नहीं कर सकते। और उनके रास्ते में अगर सबसे बड़ा कांटा कोई आज है जो झुकेगा नहीं, जो डरेगा नहीं, जो निडर होके जिसको सीबीआई इनकम टैक्स नहीं रोक सकते, वो चंद्रशेखर आज़ाद है। इसलिए वो चाहते हैं कांटा जल्दी खत्म हो जाए। लेकिन मैं मानता हूँ कि कुदरत ने मुझे चुना है इस लड़ाई को लड़ने के लिए, कुदरत ने मुझे मेरा जीवन मुझे इसलिए दिया है वापस, महापुरुषों के आशीर्वाद, मेरे माँ बहनों बुजुर्गों के आशीर्वाद से, उनकी प्रार्थना दुआओं से कि मैं इस लड़ाई को लड़के इन वर्गों के हितों की रक्षा करूं और इनको स्वाभिमान सम्मान का जो जीवन मिलना चाहिए था संविधान के बाद, उसको दिलाने में जो भी रोल अदा कर सकता हूँ वो करूँ।
इंडिया गठबंधन की तरफ से अभी कोई ऐसी आवाज़ नहीं आई है कि वो चंद्रशेखर आज़ाद को अपने साथ ले रहे हैं या चंद्रशेखर आज़ाद उसमें शामिल हो रहे हैं। तो अगर ऐसी स्थिति रही कि इंडिया गठबंधन अलग, आपका जयंत चौधरी उधर चले गए, तो ऐसी स्थिति में आपका नगीना के सीट से चुनाव कितना मतलब प्रबल वो रहेगा?
दावेदारी की बात तो ये है कि डेढ़ साल से हम लोग वहाँ मेहनत कर रहे हैं और हमने वहाँ संघर्ष करके विश्वास पैदा किया। हमने बूथ कमेटियाँ बनाई, सेक्टर कमेटियाँ बनाई, हमने अपना नया सिंबल घर घर तक पहुँचा दिया है। मैं आपको उदाहरण दूंगा हमारे पड़ोसी मुल्क का, अक्सर मैं उनकी बात नहीं करता, रोकता हूँ कि उसकी उसकी बात मत करो, लेकिन आज उसकी चर्चा करनी पड़ेगी कि जब इमरान खान जेल में बंद कर दिए गए, उनकी पार्टी का सिंबल तक छीन लिया गया, तो उनके जो प्रत्याशी हैं वो निर्दलीय जीत के आ रहे हैं। आप देखो, जब जनता खड़ी हो जाती है ना अनिल भाई, फिर कोई नहीं रोक पाता। जब नगीना की जनता तय कर लेगी, उन पर मौका है। एक तरफ वो लोग हैं जिनको उन्होंने एमपी बनाया, नगीना का इतिहास आप सुनो, यशवीर सिंह जी को एमपी बनाया गया और जो काम हमारे बहुत बड़े विरोध नहीं कर पाए वो यशवीर सिंह जी द्वारा प्रमोशन में रिजर्वेशन का बिल फाड़ के करवा दिया गया। फिर यशवंत सिंह जी को एमपी बनाया, वो बेचारे भारतीय जनता पार्टी में थे, इन वर्गों के हितों के लिए कुछ कर ही नहीं पाए। फिर उन्होंने पिछली बार गठबंधन का व्यक्ति जो है वो एमपी बनाया और अब आज मैं जब जब जाता हूँ तो कहते हैं कि पाँच साल हमने उनकी शकल ही नहीं देखी। तो जनता में भी ये विश्वास है कि अगर चंद्रशेखर आजाद खड़ा होता तो एक ऐसी मजबूत आवाज़ खड़ी होगी देश के स्तर पर जो हर अन्याय के खिलाफ लड़, मजबूत होकर लड़ेगी। और ये ये विश्वास लोगों के अंदर पैदा हो रहा है, लोगों के अंदर ये भावना पैदा हो रही है कि हम यहाँ से एक एक एमपी नहीं चुन रहे, एक अपना साथी सहयोगी चुन रहे हैं, अपने एक लिए एक आवाज़ चुन रहे हैं जो पार्लियामेंट में भी लड़ेगी और सड़कों पर भी लड़ेगी, जो उनको संरक्षण भी देगी और हर अन्याय के खिलाफ एक मजबूत आवाज़ होगी जो झुकेगी नहीं।
अभी हल्द्वानी में एक मामला हुआ, हल्द्वानी के बाद में उसकी आग आपका बरेली तक पहुंची। इस मामले में, इस पूरे घटनाक्रम पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैं तो बहुत दिनों से कहता आ रहा हूँ और मैं इसका, मैं खुद पीड़ित हूँ इस बात का कि सहारनपुर में जब ये अन्याय हुआ तो मैं निर्दोष था, निर्दोष होते मुझे जेल भेजा गया और मेरे लोगों को जेल भेजा गया। जो अपराध पुलिस के लोगों ने, पुलिस के सहयोगियों ने या विरोधियों ने किया, उसकी सजा हमें भुगतनी पड़ी। इसलिए मैं समझता हूँ कोई भी घटना नहीं होती, सारी घटना प्लान करके की जाती है। और जब किसी घटना के पीछे कोई राजनीतिक मकसद हो तो फिर उसकी, उस घटना पे शंका की सुई और मजबूत हो जाती है। मैं चाहता हूँ हल्द्वानी की जो घटना है उसकी न्यायिक जांच हो, जिससे कि दूध का दूध पानी का पानी हो कि ये घटना किसने कराई और क्यों कराई, इसके पीछे क्या मतलब है और क्या मकसद है। और पुलिस की थ्योरी को मैं नहीं मानता, जो एडमिनिस्ट्रेशन की थ्योरी को नहीं मानता, क्योंकि वो सब सरकार के अधीन है। मैं निर्दोष था तो भी मेरे पर झूठे मुकदमे लगाए गए और किस तरह से मेरे कार्यकर्ताओं का शोषण किया गया, मेरे भाइयों को पीटा गया, करंट लगाया गया, किस तरह से जो है हमारी पाठशालाएं बंद कराई गई, एक बड़े विजन के साथ हमारे साथ ये जुल्म करके हमें सोलह महीने बंद रखा गया। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि उसकी जांच होगी तब पता लगेगा। मैं किसी हिंसा का समर्थन नहीं करता, किसी गलत व्यक्ति का समर्थन समर्थन नहीं करता, किसी आरोपी का समर्थन नहीं करता, लेकिन हमेशा आरोपी अपराधी नहीं होता है। कभी कभी कुछ आरोपी पुलिस भी बनाती है, सरकार के इशारे पे एडमिनिस्ट्रेशन भी बनाता है। इसलिए मैं मानता हूं कि कोई भी घटना के पीछे बहुत सारे कारक होते हैं, एक दिन में कुछ नहीं होता है। तो हल्द्वानी की हिंसा की न्यायिक जांच होनी चाहिए और जिस तरह से जानबूझ के लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे मुसलमानों की हत्या की जा रही है, ये भी बंद होना चाहिए। ये एक तरह का, ये पुलिस भी अपराध कर रही है। कल सरकारें बदल जाएंगी, इनकी जांच होगी तो वो पुलिस वाले भी नहीं बचेंगे जो पुलिस वाले अपराध कर रहे हैं। कानून व्यवस्था को सही रखने का मतलब ये नहीं कि आप हत्या करने लग जाओ, ये छूट नहीं देती आपको, भारत का संविधान ही छूट नहीं देता। सब तरह के न्याय करने के लिए कोर्ट है। अगर किसी ने गलत किया है तो कोर्ट उसको सजा देगी। अगर किसने, अगर कल वो व्यक्ति निर्दोष पाया गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? क्या कोई किसी की जिंदगी को लौटा सकता है? तो ये जो सरासर हत्या करने का प्रयास किया जा रहा है, मैं इसको कंडम करता हूँ और मैं सरकार से अपील करता हूँ कि वो वहाँ न्याय कानून व्यवस्था बहाल करे और वो वहाँ एक सब वहाँ के जनमानस को, चाहे वो हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, चाहे वो कोई भी हो, सिख हो, जैन हो, सबको न्यायप्रिय माहौल दे। फिर वो कानून जो, फिर वो सरकार क्या कर रही है जो कानून व्यवस्था भी दुरुस्त नहीं कर पा रही है? और क्या उनकी इंटेलिजेंस थी, क्या उनकी जो है जांच एजेंसियां कर रही थी जो इतने बड़े बवाल का उनको नहीं पता लगा? ये सब एक सोचा समझा प्लान है, उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें। जब न्यायिक जांच होगी तो आपको पता लगेगा। हम ऐसे देश में रहते हैं जहाँ धर्म के नाम पे हिंसा होती है, जहाँ जातियों के नाम पे शोषण होता है। और कई बार, जैसे मैं आपको आज उदाहरण करूंगा, अपनी तकलीफ बयां करते, लक्ष्मणपुर बाथे की घटना जो बिहार में हुई, जिसमें पचास हजार दलितों की हत्या हुई और बाद में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उनको सजा कर दी आजीवन और हाई कोर्ट ने उनको बरी कर दिया। आज तक किसी ने पूछा कि उन पचास दलितों का हत्यारा कौन है?
किसी को हमारी ज़िंदगी की चिंता नहीं, इसलिए मुझे चिंता है हर मजलूम की, कमज़ोर की, क्योंकि ताकतवर लोगों के पास तो बहुत सारे लोग हैं, उनके पास तो पावर है, पैसा है, उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन है, उनके पास सरकार है, उनके पास पुलिस है, तो गरीबों के पास कौन है? गरीबों के पास चंद्रशेखर आज़ाद है। इसलिए मैं कहूँगा घटना की जांच हो और निर्दोष लोगों की हत्या बंद की जाए। दोषों पर कार्रवाई, लेकिन निर्दोषों पर कार्रवाई ना हो, इसकी भी मैं अपील करता हूँ सरकार से। सरकार राजधर्म निभाए। आज मैं धामी सरकार से कहूँगा कि राजधर्म निभाए, ये अन्याय ना करे, इस अन्याय के परिणाम गलत होंगे।
दलितों की सब कैटेगरी के लिए एक मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंचा है, इस मामले में क्या कहेंगे?
देखिए, ये एक सोचा समझा षड्यंत्र है। कौन किसका कितना हितैषी, हम ये बात जानते हैं। मैं आपको याद दिलाऊंगा कि 1992 में भी जब मंडल कमीशन आया, इस पर बात हुई थी और बाद में कोर्ट ने माना कि ये सारा शेड्यूल कास्ट एक सजातीय वर्ग है, इनको बांटा नहीं जा सकता। अब फिर अचानक से चुनाव के समय ये सब चीज़ें हो रही है। हम ज़्यादा जिम्मेदार हैं, हमें ज़्यादा परवाह अपने लोगों की जो हाशिए पे है। आज भी दे, देश में भेदभाव है, ऊंच नीच है, इसका अन्याय भी सहना पड़ता है। आज भी मूछें रखने पे हत्या होती है, आज भी घोड़ी बैठने पे अपमान होता है, आज भी मटकी छूने पे हत्या होती है। ये सारा अन्याय हमें सहना पड़ता है इस देश में। आज भी रेप हत्या होती है। एनसीआरबी का डाटा कहता है पचास हज़ार ज़्यादा महिलाओं के साथ रेप हत्या होती है। कौन है उनका जिम्मेदार? सारी पुलिस है, सब कुछ है। हमें अपने लोगों की ज़्यादा चिंता है। कोई हमारे घर भी हमारे हाल पूछने के लिए नहीं जाता, कोई पार्टी हो कोई नेता। जब कोई मामला बहुत हाईलाइटेड हो जाता है तब जाते हैं लोग। हमारे अधिकारी कर्मचारी को परेशान किया जाति के नाम पे। बाबा साहब ने 1954 में राज्यसभा में एक भाषण दिया था कि मैं चाहता हूँ सारे अछूत जाते इकट्ठी हो जाएं। सब लोग हंस रहे थे और ये एक बड़ा चमत्कार था कि जिनको तोड़ा गया उनको बाबा साहब जोड़ने की बात करो, बाबा साहब ने एस सी एस टी के रूप में उनको जोड़ भी दिया। आज फिर हमारी एकता को तोड़ने का प्रयास किया। इनका असल मकसद हमारी उपजातियों को या हमारे परिवार को जो निचले निचले स्थान पे उनको ऊपर उठाना नहीं है। ये वोट लेना चाहते हैं बांट कर। अगर इतनी चिंता थी तो ईडब्ल्यूएस से पहले आपने इसको क्यों नहीं किया? जब आपने लास्ट टाइम ईवीएस जारी कर दिया, पाँच साल पहले ईडब्ल्यूएस जारी कर दिया इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लिए, और उसके लिए आपने आठ लाख की सीमा, आठ लाख से करीब की सीमा लगा दी, यानी कि आप ऊंची जाति में भी, अपर कास्ट में भी जो गरीब हैं जिनकी आय ढाई लाख रुपए, उनको नहीं देना चाहते। तो ये एक षड्यंत्र है, हम इस षड्यंत्र को समझते हैं। और ये षड्यंत्र जब सरकार नहीं कर पाती तो कोर्ट से कराती है। मैं देश के, हमारे भारत के जो चीफ जस्टिस हैं, मैं उनसे भी कहूँगा कि वो सरकार के हिसाब से काम ना करें, वो बहुत जिम्मेदार है, हमें उन पर बहुत भरोसा है। मुझे सभी न्यायपालिका बहुत भरोसा है, लेकिन न्यायपालिका अगर सरकार के एजेंडे को हम पे थोपने काम करेंगे तो ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। मैं फिर कह रहा हूँ, आप ये महसूस करो, अगर किसी, अगर आप कैटेगराइजेशन कर देते हैं, सोचिए आपने कैटेगराइजेशन कर दिया, तो जिन जातियों में अभी उस स्तर के पढ़े लिखे पीएचडी होल्डर लोग नहीं हैं और किसी वैकेंसी के लिए पीएचडी की आवश्यकता है कि पीएचडी होना चाहिए व्यक्ति, ये उसकी अर्हता है। तो वो तो वो सीट, उस सीट का क्या होगा? कि आप सीट को वो शेड्यूल कास्ट के लोगों को अन्य जो उस फिल्टर में नहीं आते उनको दे देंगे, एबीसी में आते, या फिर आप उसको जनरल के लिए फ्री कर देंगे, ये भी बताना पड़ेगा। क्या आप पे सरकार ने आंकड़े जुटा लिए हैं? ये जो आप झूठ बोलते हो कि एक जाति को लाभ मिल रहा है, दो जाति, ये झूठ है सर। क्या इसके आंकड़े हैं सरकार के पास? क्या कोर्ट के पास आंकड़े हैं? मैं फिर कह रहा हूँ, ये कोई किसी को देने की वो नहीं है। आपको याद दिलाना चाहता हूँ अनिल भाई, जब देश आज़ाद नहीं था तो इस देश में तब भी राज होता था। किसने हमारे बारे में कितना सोचा, किसने हमें कितना सम्मान दिया, कितने अधिकार दिए, कुर्सी बैठने का, नौकरी करने का, पढ़ने का, तरक्की करने का, बिजनेस करने का, किसने अधिकार दिया हमें? हमने सारी चीज़ें अपने संघर्ष से प्राप्त की। और ये तो संविधान है तब जाके सब चीज़ें। आज कहाँ आरक्षण का फॉर्मूला पूरा पारी पूरा हो रहा है? आज आप महसूस करो, क्लास वन का आरक्षण अभी तक नहीं पूरा हुआ, देश आज़ाद हो सत्तर साल ज़्यादा हो गया, टू का नहीं हुआ, थ्री का नहीं, फोर बैकलॉग भरा पड़ा है। कभी सुप्रीम कोर्ट ने चिंता क्यों नहीं की कि ये आरक्षण क्यों नहीं पूरा हो रहा है? ये सब एक षड्यंत्र है, हम इसको समझते हैं। ये हमें बांटने का और हमारे अधिकारों को लूटने का और हमें टुकड़े टुकड़े करके हम पर राज करने का वो है। हम अपने लोगों को भी समझाएंगे क्योंकि हम उनके लिए ज़्यादा उत्तरदायी है, ये हमारी जिम्मेदारी। एक आधे अपवाद पे आप इतना बड़ा जो है धोखा अगर करने काम करोगे तो इसका खामियाजा फिर सरकार को भुगतना पड़ेगा और हम चुप नहीं रहेंगे इसके खिलाफ। ये भी मैं आपको कह रहा हूँ, पूरे देश के स्तर पे जो बुद्धिजीवी उनके स्तर पे बात कह रहा हूँ, सब लोग चिंतित हैं कि सरकार के इशारे पे सुप्रीम कोर्ट हमसे गलत व्यवहार कर रहा है, संविधान का उल्लंघन कर रहा है, ये हम होने नहीं देंगे। अगर ऐसा कुछ हुआ फिर हम इसके लिए जो भी बड़ी से बड़ी कॉल देकर सारे देश के दलितों को इकट्ठा करके उनसे चर्चा कराएंगे, क्योंकि आज भारतीय जनता पार्टी जिस तरह आरक्षण खत्म करना चाहती है, कल नौकरियां बचेंगी नहीं तो आरक्षण का क्या फायदा होगा? सारे सरकार सिस्टम को तो आप प्राइवेट कर रहे हो, निजीकरण की भेंट चढ़ा रहे हो, तो दलित का बच्चा, पिछड़े का बच्चा कैसे कुर्सी पर आके बैठ जाएगा जब आरक्षण रहेगा नहीं? आदिवासी कैसे कुर्सी पर आके बैठ जाएगा? ये सारा षड्यंत्र है, इसको जनता को हम इस सरकार के षड्यंत्र को जनता बेनकाब करने के लिए हम तैयारी कर रहे हैं। हम बताएंगे असल क्या है, सच क्या है और अपने लोगों को जागरूक करेंगे।
आखिरी सवाल, अभी किसानों ने फिर एक आंदोलन की चेतावनी दे दी है और मतलब दिल्ली चलो की बात चल कर रही है, तो ये अब अब इस इस आंदोलन, किसानों के इस आंदोलन को कहाँ देखते हैं?
ये आपने अनिल साहब बहुत अच्छा सवाल कर दिया और बहुत सही समय पे किया आपने सवाल। जैसे किसानों से सरकार ने वादा किया एमएसपी गारंटी देंगे और अब वो बेचारे घर भेज दिए, ऐसे ये शेड्यूल कास्ट में कैटेगराइजेशन को बढ़ावा दे रहे हैं कि आपको कुछ देंगे, देंगे कुछ नहीं, फिर उनको फिर सड़कों पे आना पड़ेगा। जो उनको मिल रहा है वो भी खत्म हो जाएगा, जो बच्चे आज उनके जा रहे हैं वो भी खत्म, उनको आगे कुर्सी पर चढ़ नहीं पाएंगे। ये पूरा सरकार व्यवस्था कर रही है। इसलिए मैं कह रहा हूँ किसानों के साथ भी धोखा हुआ और किसान अपनी लड़ाई को फिर लड़ने का कोशिश कर रहे हैं। अब मैं कहूँगा भारतीय जनता पार्टी पर देश की जनता भरोसा ना करे, वो सबको झूठे वादे करती है और वो सिर्फ राज करना चाहती है। वो पूरी सरकार पूंजीपतियों की है, ना वो ब्राह्मणों की सरकार है, ना ठाकुरों की सरकार है, ना बनियों की सरकार है, ना दलितों की सरकार है, ना पिछड़ों की सरकार है, ना आदिवासियों की सरकार है, वो किसी की नहीं है, ना मुसलमानों की है, ना जैन सिख बौद्ध ईसाई की है। ये सरकार चंद पूंजीपतियों की सरकार है और ये सरकार ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह इस देश में पूंजीपतियों को का राज स्थापित करना चाहती है और इस देश के आम आदमी को गुलाम बनाना चाहती है। ये हम होने नहीं देंगे। सरकार के इस अन्याय के खिलाफ हम अपने लोगों को सचेत कर रहे हैं और अभी हम बहुत जल्द एक बड़ा आयोजन करके सरकार की जो जितना झूठ है, चाहे किसानों के प्रति फैलाओ, चाहे वुमेन रिजर्वेशन पे फैलाए, वुमेन रिजर्वेशन कब दे रहे हो सरकार बताए, उसके आंकड़े जुटा लेगा आपने। तो ये सिर्फ जो खेल हो रहा है इसको बेनकाब करने के लिए आज़ाद समाज पार्टी भीम आर्मी तैयारी कर रही है। और हम पूरे देश में रहने वाले जितने भी दलित समाज के, के जो नेता हैं, पिछड़े वर्ग के नेता, उनको जल्दी इकट्ठा करके उनका सम्मेलन बना के आदिवासियों का और अपने जन जागरण अभियान चला के बहुत जल्द इस झूठ को बेनकाब करेंगे जो सरकार कर रही है।
ये थे हमारे साथ आज़ाद समाज पार्टी के संस्थापक चंद्रशेखर आज़ाद। चंद्रशेखर आज़ाद ने बड़ी बेबाकी से सभी मुद्दों पर बातचीत की। चंद्रशेखर आज़ाद ने कहा कि हल्द्वानी मामले की न्यायिक जांच होनी चाहिए। उन्होंने न्यायपालिका पर भी सवाल उठाया कि न्यायपालिका को सरकार के दबाव में काम नहीं करना चाहिए। चंद्रशेखर आज़ाद ने एक खुला ऐलान किया है कि अगर न्यायपालिका सरकार के दबाव में आके काम करेगी तो उसके बाद में दलित समुदाय सड़कों पर आकर अपना न्याय मांगने का काम करेगा। सहारनपुर से अनिल भारद्वाज, UP Tak.